Welcome to Steno with Paras. Dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। कानपुर के एक राजकीय बाल संरक्षण गृह में कई लड़कियों के गर्भवती होने को लेकर जारी सियासत अपनी जगह है। असल बात है कि प्रदेश के अधिकतर बाल संरक्षण गृह बदहाली के शिकार हैं, जहां अंतेवासियों के साथ अमानवीय एवं पीड़ादायी व्यवहार किया जाता है। लड़कियों के लिए तो ये संरक्षण गृह यातना गृह से कम नहीं होते, जहां उनका शोषण आम बात है। मुजफ्फरपुर के बहुचर्चित कांड के बाद यूपी के देवरिया में भी किशोरियों के शोषण का मामला सामने आया था। अब कानपुर प्रकरण के बहाने एक बार फिर संरक्षण गृहों की दुर्गति उजागर हुई है। कानपुर जिला प्रशासन का यह दावा सही हो सकता है कि गर्भवती किशोरियां इसी हालत में संरक्षण गृह में लाई गई थी, यानी संरक्षण गृह में उनके साथ कोई अनुचित व्यवहार नहीं हुआ। बावजूद इसके सवाल अनुत्तरित है कि इन किशोरियों को संरक्षण गृह में दाखिल करते समय मेडिकल परीक्षण हुआ था। परीक्षण में उनकी गर्भवती होने की जानकारी दर्ज की गई थी। क्या किशोरियों को इस दृष्टि से कोई चिकित्सीय सहायता मुहैया कराई गई थी? क्या गर्भ के भविष्य के बारे में किशोरियों की राय ली गई थी? बेहतर होगा कि कुछ भी छिपाने के बजाय कानपुर जिला प्रशासन पारदर्शिता के साथ इन तमाम सवालों के जवाब दे। यदि किसी स्तर पर कोई चूक हुई तो उसकी जिम्मेदारी निर्धारित करके दोषी व्यक्तियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए।
बहरहाल ज़रूरी बात यह है कि पहले देवरिया और अब कानपुर की घटनाओं से सबक लेकर शासन सभी संरक्षण गृहों के हालात पर नज़र डाले और वहां के नारकीय माहौल को ठीक करने के उपाय करे। सबकी सदिच्छा होगी कि कानपुर में गर्भवती पाई गई किशोरियों को लेकर जो आरोप लग रहे हैं वे निराधार साबित हों, क्योंकि किसी राजकीय संरक्षण गृह में बालिकाओं के साथ शारीरिक शोषण से बड़ी क्रूरता कुछ और नहीं हो सकती। बाल संरक्षण गृहों में किशोर किशोरियों को ऐसा माहौल दिया जाना चाहिए ताकि वे अपने किसी अनुचित आचरण के अपराध बोध से मुक्त होकर सही दिशा में आगे बढ़ सकें। इसके लिए चिकित्सा और काउंसलिंग के अच्छे इंतज़ाम ज़रूरी हैं। स्टॉप।